आज हम लोग बात करेंगे IndexNow के बारे में, जिसके थ्रू आप लोग इजीली इंडेक्स कर सकते हो अपनी वेबसाइट को मल्टीपल सर्च इंजन्स के ऊपर। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स, WordPress होस्टिंग के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज हम लोग बात करने वाले हैं IndexNow की। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि IndexNow क्या है। ये एक ओपन सोर्स इनिशिएटिव है जिसके थ्रू मल्टीपल सर्च इंजन्स पे इंडेक्स किया जा सकता है क्विकली। आपको सिर्फ एक बार पिंग करना है and then multiple search engines वहाँ से जाके देख लेंगे। सो, यहाँ से सिर्फ आपको एक सिंपल पिंग करना है IndexNow के ऊपर और जितने भी सर्च इंजन है उनको नोटिफिकेशन चला जाएगा कि ये जो यूआरएल है ये ऐड किया गया है या अपडेट किया गया है या डिलीट किया गया है। एट प्रेजेंट यहाँ पर सिर्फ माइक्रोसॉफ्ट बिंग और yandex है। आगे फ्यूचर में और भी सर्च इंजन यहाँ पे ज्वाइन हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल ब्रेव सर्च हो सकता है, डकडकगो हो सकता है। अब इससे एडवांटेजेस क्या होंगे ब्लॉगर्स को? सबसे पहले तो कि आपको हर सर्च इंजन के ऊपर जाके मैनुअली सबमिट नहीं करना पड़ेगा या साइट मैप सबमिट नहीं करना पड़ेगा और ये जल्दी हो जाएगा। मतलब वैसे तो क्रॉल कर ही लेते हैं, लेकिन क्रॉल कब करते हैं वो डिपेंड करता है अगेन। तो इससे पूरा प्रोसेस यहाँ पर थोड़ा जल्दी हो जाएगा, हमें यहाँ पे क्रॉलर्स के लिए वेट नहीं करना पड़ेगा। और सर्च इंजन्स में भी आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, जैसे जैसे यहाँ पे धीरे धीरे और सर्च इंजन्स ज्वाइन करेंगे इस इनिशिएटिव को कि आपने सिर्फ एक बार यहाँ पे पिंग कर दिया एंड then जितने भी सर्च इंजन्स है वहाँ पर ऑटोमेटिकली सबमिट हो गया। दूसरा एडवांटेज ये भी रहेगा कि आपको बार बार मैनुअल रिक्वेस्ट जाके नहीं डालनी पड़ेगी, कि कभी कभार ऐसा रहता है कि हमें पोस्ट चाहिए कि वो जल्दी इंडेक्स हो जाए, उसके लिए आपको मैनुअल रिक्वेस्ट करनी पड़ती है वेब, वेब मास्टर के जो टूल्स होते हैं वहाँ पर जा करके। अब आपको ऐसा नहीं करना पड़ेगा, IndexNow के बाद वो ऑटोमेटिकली उनके पास चला जाएगा। अब हम लोग बात करते हैं कि इसको use कैसे करना है। use करने के लिए सबसे आसान तरीका और जो फ्री में भी अवेलेबल है वो है प्लगइन का use करना अपनी WordPress वेबसाइट के ऊपर। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ RankMath का use करके कि इसको कैसे इनेबल किया जा सकता है। RankMath एक SEO plugin है, it is one of the best free SEO tools out there. इसको आपको डेफिनेटली use करना चाहिए। फ्री भी इसका अच्छा है, पेड भी इसका अच्छा है। मैं इसका रिव्यू भी कर चुका हूँ, आपको आई बटन पे मिल जाएगा। और रिसेंटली ये लोग काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर्स भी इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, जैसे एआई कॉन्टेंट भी ये लोग अभी लाए थे। तो हम लोग यहाँ पे use करेंगे RankMath का। RankMath के फ्री वर्जन का आप लोग use कर सकते हो, उसमें भी आपका काम हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, अब आपको अपनी वेबसाइट में RankMath plugin को इंस्टॉल कर लेना है। RankMath पे जाना है, डैशबोर्ड पे जाना है। यहाँ पर आपको मिलेगा instant indexing. Instant indexing को अब यहाँ पर आपको ऑन कर देना है। ये ऑन हो गया। अब यहाँ पर हमें चले जाना है इसकी सेटिंग्स में। सेटिंग्स में यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा ऑटो सबमिट करने का। सिर्फ यहाँ पर आपको पोस्ट को सिलेक्ट कर देना है, पेजेस को सिलेक्ट कर देना है एंड then save changes कर देना है। That is it. अब आपके जितने भी पेजेस आप लोग अपलोड करोगे, अपडेट करोगे, ऐड करोगे, कुछ भी करोगे, वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे पिंग हो जाएंगे माइक्रोसॉफ्ट बिंग को और यांडेक्स को, और आगे जो भी सर्च इंजन ज्वाइन करेंगे उनको भी। अब आप लोग कहोगे कि यहाँ पे तो हमने कुछ ऐड किया नहीं, एपीआई वगैरह ऐड किया नहीं, तो RankMath की यही खास बात है कि वो ऑटोमेटिकली जनरेट कर लेता है यहाँ पर। जैसे इन्होंने अपने आर्टिकल में बताया कि they generates an API key for your website dynamically host, मतलब वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर एपीआई की जनरेट कर लेता है, आपको सिर्फ एक क्लिक करना है, दैट इज़ इट। और अब यहाँ पर आपकी instant indexing ऑन हो गई है, विच इज़ रियली गुड। एक और तरीका है यहाँ पर इसको पुश करने का, फॉर एग्जांपल मैं जाता हूँ ऑल पोस्ट पर, यहाँ पे मैं पब्लिश पोस्ट पर चले जाता हूँ एंड जैसे हम लोग यहाँ पे नीचे आएंगे, यहाँ पे मैं instant indexing के लिए इसको रिक्वेस्ट कर सकता हूँ। अगर मुझे मैनुअल रिक्वेस्ट करनी है या फिर जितने भी मेरे पुराने वाले आर्टिकल्स हैं मुझे उसके लिए भी instant indexing की रिक्वेस्ट करनी है तो वो भी मैं यहाँ से कर सकता हूँ। मैं जैसे स्टॉक वीडियोज़ वाला है, instant indexing पे क्लिक करते हैं हम लोग। ओके, तो ये यहाँ पे सबमिट हो गया है। काफ़ी ईजी है इसको यूज़ करना। और अगर मुझे बहुत सारे पेजेस हैं, मुझे सबको करना है जितने भी मेरे पुराने आर्टिकल्स हैं, तो बल्क एक्शंस में भी वो चीज़ यहाँ पर अवेलेबल है। सो IndexNow फीचर को यूज़ करने का सबसे आसान तरीका ये है कि हम लोग RankMath plugin का यूज़ कर लें। अगर आपको RankMath नहीं यूज़ करना है तो इनका खुद का भी प्लगइन है जो माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से आता है, IndexNow plugin, इसकी तरफ भी आप लोग देख सकते हो। Now coming on to bottom line, IndexNow feature का आपको डेफिनेटली यूज़ करना चाहिए। RankMath तो एक ऐसा प्लगइन है जो कि मस्ट हैव प्लगइन है जो आपकी वेबसाइट पे होना ही चाहिए। अगर नहीं है तो इंस्टॉल कर लो, it is a must have. और इंस्टॉल कर ही लिया है तो इसको इनेबल कर लो, कोई इसमें ड्रॉबैक नहीं है, कोई आपकी स्पीड पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा, कोई मतलब there is no drawback in this. सबको ट्रैफिक तो चाहिए ही, तो इनेबल करने में आपका कुछ जाएगा नहीं, तो it's a must use, definitely do it right now. So that is it for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। And I will see you guys in the next one. Good bye.